Hello dear students, myself Sandeep Singh Shekhawat, senior physics faculty CLC Sikar. आज अपन पेपर डिस्कस कर रहे हैं आपके NEET test series के लिए जो 2025 के लिए रखी गई है। सबसे पहला टॉपिक जैसे कि आपको मेंशन पता है, unit dimension, error vector measurement और 1D और रिलेटिव मोशन से अपने क्वेश्चन पुट करे गए हैं। तो वन बाय वन क्वेश्चन के सॉल्यूशंस अपन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन अपने को दिया हुआ है, the position x of a particle at time t is given by. ये जो अपने को यहां मेंशन करा गया पोजीशन का ग्राफ है, v naught by a one minus e to the power minus a t, where v naught is constant और ए जो है उसका वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है। The dimensions of v naught and a are, v naught का और ए का डायमेंशन अपने को पता करना है। देखो बात समझो कि जो एक्सपोनेंशियल टर्म है वो एक्सपोनेंशियल टर्म तो डायमेंशन लेस है, ऐसा बताओ डायमेंशन लेस। तो अपन लोग ये बोल सकते हैं कि जो अपने पास में एक्सपोनेंशियल का पावर आएगा वो डायमेंशन लेस है, इसका मतलब ए का जो डायमेंशन होगा वो टाइम का रेसिप्रोकल होगा और टाइम का रेसिप्रोकल होगा तो अपन इसको टी माइनस वन लिख सकते हैं। ये वाला पूरा टर्म डायमेंशन लेस है, इसका मतलब वी नोट बाई ए जो होगा वो किसके इक्वल होगा, एक्स के। तो अपन लोग बोल सकते हैं वी नोट ए का डायमेंशन एक्स के इक्वल होगा और एक्स यहाँ पर अपने पास में कौन है, डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस के लिए अपन लोग मान सकते हैं एल वन इसका डायमेंशन हो गया। तो वी नोट का अगर डायमेंशन निकालेंगे तो एल वन और ए का डायमेंशन अपन ने निकाला था टी माइनस वन, तो अपने पास में डायमेंशन आ जाएगा टी माइनस वन के बराबर, ठीक है। तो पेयर जो बना वी नोट का तो L one T minus one और ए का जो बना अपने पास में वो T minus one, that's why option one will be the correct answer. Question number discuss करते हैं अपन वन जीरो टू। वन जीरो टू में ध्यान दें, F equals to C M to the power x और K to the power y है, और अपने को ये चेक करना है कि एक्स और वाई के वैल्यू क्या होंगे। तो अपन ये जानते हैं कि इधर वाला जो अपने पास में यूनिट है, इस यूनिट को मैं लिख देता हूं वन बाई सेकेंड, और इस दौरान भी जैसे मान लो मास है तो इस मास का अपने पास में यूनिट आया केजी, इसका पावर एक्स है, और दूसरी तरफ के जो होता है, के के बारे में अपन जानते हैं, के का न्यूटन पर मीटर होता है, और न्यूटन पर मीटर में अगर न्यूटन को अपन लिखते हैं तो KG metre per second square, और अगर मान लो अपॉन में मीटर है तो मीटर से मीटर क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। तो इसके लिए जो अपने पास में बनेगा, अपन जानते हैं कि के का जो यूनिट आएगा वो न्यूटन पर मीटर आएगा, और न्यूटन को लिख सकते हैं KG metre per second square, ठीक है, और अपॉन में मीटर, तो ये कैंसिल आउट आ गया तो केजी अपॉन सेकंड स्क्वायर बच गया है। तो अपन इसको लिख सकते हैं केजी और अपॉन में सेकंड स्क्वायर है, इसका मतलब सेकंड की पावर माइनस टू, और पावर अपन ने पुट कर दी वाई। अब इसमें एक्स और वाई का कुछ ऐसा वैल्यू लेना है अपन को ताकि अपने पास में जो यूनिट बचे वो वन बाई सेकंड बचे। वन बाई सेकंड का मतलब सेकंड माइनस वन बचे, और सेकंड माइनस वन तभी बचेगा जैसे मान लो इन दोनों में से अपन पेयर चेक कर लेते हैं। पहला pair one by two one by two है, दूसरे वाला minus one by two minus one by two है, तीसरे वाला अपने पास में वन बाई टू और माइनस हाफ है, तीसरा माइनस वन बाई टू और वन बाई टू है। तो देखो अब यहाँ से आप लोग सॉल्व करेंगे तो ये ऑप्शन आपका मैच हो जाएगा। एक्स का वैल्यू अपन रख देते हैं माइनस वन बाई टू, यहाँ पे रखेंगे वन बाई टू तो ये के जी हाफ हो जाएगा और यहाँ सेकंड माइनस वन बच जाएगा। इसका मतलब सेकंड इनवर्स आंसर हो गया, तो अपन बोलते हैं option four will be correct answer. Okay, unit match करना है, आप डायमेंशन से मैच कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 103 देखें, अपने को ये रिलेशन गिवन है और यहाँ पर ई अपने पास में एनर्जी है, एक्स डिस्प्लेसमेंट है और टी टाइम है, तो अपने को ए इंटू बी का डायमेंशन निकालना है। तो देखो बात समझो, सबसे पहले तो इसी की बात कर लेते हैं। इसका मतलब है बी माइनस बी का जो डायमेंशन होगा वो डायमेंशन इक्वल होगा किसके, एक्स स्क्वायर के। और यहाँ से अपने को गिवन है कि जो एक्स अपने पास में है वो विस्थापन है, तो बी का डायमेंशन अपन लोग बोल सकते हैं this will be equal to L two, right. अब अपने पास में एटी का कैलकुलेट करना है, तो अपन लोग अगर यहाँ से कैलकुलेट करें तो ए का डायमेंशन अपने पास में आ जाएगा बी माइनस एक्स स्क्वायर का एल टू है, और साथ में एटी का अगर कैलकुलेट करें तो साथ में इधर आ जाएगा एनर्जी इंटू टाइम, ठीक है। तो यहाँ से अगर अपन कैलकुलेट करें तो इस वैल्यू को लिख सकते हैं, तो आ गया एल टू, एनर्जी का जो अपन लोग लिखते हैं एम वन एल टू और टी माइनस टू, और साथ में अपने पास में आ जाएगा टी वन। तो देखो ध्यान दें, एल टू से एल टू क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो अपने पास में डायमेंशन बचा एम माइनस वन और साथ में यहाँ बचेगा टी माइनस वन, तो वैल्यू आ जाएगी टी वन के बराबर, ठीक है। अब अपने से पूछा है ए इंटू टी का प्रोडक्ट, तो ए इंटू टी करेंगे तो सॉरी ए इंटू बी का प्रोडक्ट पूछा है, सॉरी, तो ए इंटू बी का पूछेंगे तो ए का डायमेंशन आ गया एम माइनस वन और साथ में टी वन, और जो अपने पास में बी का डायमेंशन था वो बताओ किसके बराबर था, एल टू, तो अपने पास आंसर आ जाएगा एम माइनस वन एल टू और साथ में T one. Option second will be correct answer, right. Basic question है, सिंपल बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 104 देखें भाई, इसमें बोला कि एक विज्ञान का विद्यार्थी परीक्षण में 100 परीक्षण लेता है, दूसरी बार वह इस प्रयोग में 500 परीक्षण लेता है, ऐसा करने से संभावित त्रुटि हो जाती है। मतलब बात समझे, देखो 100 ऑब्जर्वेशन लिया, 500 ऑब्जर्वेशन लिया, तो अपन ऐसा थ्योरी में पढ़ते हैं ऑब्जर्वेशन जितनी बार रिपीट होंगे एरर घटने के चांसेस या एरर को उतनी बार अपन मिनिमाइज कर सकते हैं। तो अपने पास में 100 और ये 500, तो अपन लोग ये बोल सकते हैं कि जो एरर होगा वो वन बाई फाइव टाइम से रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। जितने टाइम्स ऑफ ऑब्जर्वेशन बढ़ता जाएगा उस रेशियो में अपने पास में एरर भी कम होता जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, वर्नियर कैलिपर्स के मुख्य पैमाने पर, है ना, मुख्य पैमाने का मतलब जो अपने को वैल्यू दे रखी है ये वन एमएसडी की दे रखी है, तो वन एमएसडी को अपन ने लिख दिया वन एमएम के इक्वल, ठीक है भाई। इसके वर्नियर पैमाने पर 20 एक समान खाने हैं जो इसके मुख्य पैमाने के 16 खानों से संपाती हो रहे हैं। इसका मतलब अपन लोग ये बोल सकते हैं, देखो 20 कौन से वाले के हैं, वर्नियर वाले के, तो अपन लोग बोल सकते हैं 20 into V S D this is equal to 16 into M S D, राइट, लिख सकते हैं। तो अपने पास में जो वीएसडी का वैल्यू आ गया, वर्नियर स्केल डिवीजन आ गया, this will be equal to 16 upon 20 और साथ में आ जाएगा एमएसडी। तो एमएसडी का वैल्यू अपने पास में जो है वो 1 एमएम के बराबर है, तो वैल्यू आ जाएगा 16 डिवाइडेड बाई 20 इनटू में जो वैल्यू अपन लोग यहाँ पुट कर रहे हैं वो 1 एमएम पुट कर रहे हैं, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं और सिंप्लीफाई करने के बाद में अपन जानते हैं कि यहाँ से जब अपन error find, sorry least count find out करेंगे तो लीस्ट काउंट फाइंड आउट करते हैं, उसका वैल्यू अपन जानते हैं। लीस्ट काउंट होता है 1, जो अपने पास में वैल्यू आ जाएगा 1 M S D minus 1 V S D। तो इस वैल्यू को अगर अपन सॉल्व करते हैं तो वैल्यू अपने पास में 0.2 mm के बराबर आ जाता है। देखो ये 16 बाई 20 आ गया। सिंप्लीफाई करना चाहो तो और भी कर सकते हैं, जैसे 2 से सिंप्लीफाई कर लो, 5 से कर लो। तो लीस्ट काउंट का जो वैल्यू आता है, least count this is equal to 1 MSD और माइनस में क्या आ जाएगा 1 वीएसडी के बराबर। तो यहाँ से डिफरेंस अपन कैलकुलेट करते हैं तो 0.2 mm के बराबर आंसर मिल जाएगा अपन को। क्वेश्चन नंबर है 106, ठीक है। ये कह रहा है जब एक गेंद को वी नॉट वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकते हैं तब इसके द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई एच है। यदि इसे 3 गुना ऊंचाई तक, क्या कह रहा है देखो 3 गुना ऊंचाई तक ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकना हो तब गेंद को किस वेग से फेंकना चाहिए। मतलब वर्टिकली अपवर्ड अगर अपन इसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो ये एच स्पीड से जा रहा है, एच हाइट तक जा रहा है। अगर वी नोट से फेंके तो कह रहा है इस हाइट को अगर थ्राइस करना है, 3 टाइम्स करना है, तो अपने प्रोजेक्शन स्पीड किसके बराबर होना चाहिए। तो अपन ये जानते हैं, देखो जो अपने पास मैक्सिमम हाइट आती है इसको अपन जानते हैं V naught square by two G के बराबर हो जाता है, ठीक है ना, ये अपन जानते हैं। तो एच का वैल्यू बोलो किसके प्रोपोर्शनल आएगा, वी स्क्वायर के। तो बहुत सिंपल सी बात है, देखो यहाँ एच आ गया, उसके बाद में थ्री एच आ गया, यहाँ आ गया वी नॉट स्क्वायर, और यहाँ पर अपन लोग लिख देते हैं वी नॉट बाय ऐसे मान लेते हैं अपन वी डैश मान लेते हैं स्क्वायर आ गया, तो ये कैंसिल आउट हो गया, ये वन बाई रूट थ्री आ जाएगा। तो V naught by V dash equal to one by root three, ठीक है। तो वी डैश का जो वैल्यू आया वो बताओ किसके बराबर आ जाएगा, under root three times of V naught. Option 1 will be correct answer. Okay जी, क्वेश्चन नंबर 107, ये कह रहा है कि ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी गई एक गेंद के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। ये कह रहा है कि आप बॉडी को, which of the following statement is wrong about a ball thrown vertically upward. ठीक है, ध्यान समझें, रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। ये कह रहा है it is moving with a constant acceleration, yes this is right, क्योंकि ये किसके कौन से एक्सेलरेशन के अंडर मूव करता है, ग्रेविटी एक्सेलरेशन, ठीक है। ये कह रहा है it may have different velocities at the same height. ये कह रहा है देखो क्या बोल रहा है, सेम वेलोसिटीज बोल रहा है। वेलोसिटीज डिफरेंट हो सकती है, क्योंकि वेलोसिटी कौन सी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो अपन बोल रहे हैं अपवर्ड और डाउनवर्ड एक ही लेवल पे, इसका मैग्नीट्यूड सेम होता है बट डायरेक्शन सेम होती है, अपोजिट होती है, अपोजिट, इसका मतलब वेलोसिटी वेक्टर एक दूसरे से डिफर करके डिफरेंट करके, ठीक है। तो it may have different velocities at the same height, बिल्कुल सही बात है। दूसरा देखो, it may have two positions at the same time, बिल्कुल सही बात है।
सॉरी क्या बोल रहा है, it may have two positions at the same time, ये गलत बात हो गई, ठीक है। It have same speed at the same height. देखो यहां की बात करते हैं, इस वाले पॉइंट पे वेलोसिटी वेक्टर डिफरेंट है बट इनका मैग्नीट्यूड सेम है, और मैग्नीट्यूड सेम है इसका मतलब अपन मान सकते हैं वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड ही कौन होता है, स्पीड होता है। तो अपन बोलते हैं it have same speed at the same height, बिल्कुल सही बात है। अब ये कह रहा है it may have two positions at the same time, ये गलत स्टेटमेंट है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, थर्ड, एक टाइम पे पार्टिकल की एक ही पोजीशन को डिफाइन करा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 108, ध्यान समझें। Starting from rest the acceleration of a particle is, ये देखो एक्सेलरेशन दे रखा है और अपने से वेलोसिटी पूछा है t equal to five second पे। तो a के बारे में अपन जानते हैं कि a को अपन लोग लिख सकते हैं dv by dt, तो dv का वैल्यू आ जाएगा अपने पास में two times of t minus one into D T, ठीक है। पार्टिकल कहां से स्टार्ट हुआ बताओ, रेस्ट से। तो अगर अपन इसको इंटीग्रेट करते हैं तो ये अपने पास में टू टी माइनस टू और dt है, सिंप्लीफाई अगर करें तो साथ में कौन आ जाएगा बताओ, dv। अब इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, इंटीग्रेट बोलो ये कहां से कहां तक होगा, जीरो से v तक, और टाइम कहां से कहां तक बताओ, जीरो से फाइव तक। Is this clear? अगर जीरो से फाइव लेंगे तो यहां से सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व करने से अपने पास में एक सुटेबल आंसर इसका मिल सकता है। इंटीग्रेशन की लिमिट, एक तो टाइम की लिमिट लगानी है अपने को, और दूसरी तरफ जो अपन लिमिट लगा रहे हैं वो लिमिट लगा रहे हैं अपन वेलोसिटी की, क्योंकि रेस्ट से स्टार्ट हुआ वी तक गया है, तो यहां से इसको सॉल्व करने पर अपने पास में एक पर्टिकुलर डेटा आ जाएगा and that is equal to 15 metre per second. Okay, चलिए जी क्वेश्चन नंबर 109, ध्यान समझें। ये एक पत्थर मुक्त रूप से इस प्रकार गिरता है कि इसके द्वारा इसकी गति के अंतिम सेकंड में तय की गई दूरी इसके द्वारा पहले पांच सेकंड में तय की गई दूरी के बराबर है। यह निम्न समय के लिए वायु में रहेगी। मतलब ये कह रहा है कि टोटल जो इसका टाइम ऑफ फ्लाइट है वो अपने को कैलकुलेट करना है। बात समझो, देखो कह रहा है stone falls freely such that the distance covered by it in the last second of its motion is equal to the distance covered in by it in the first five seconds. देखो फर्स्ट फाइव सेकंड में डिस्टेंस जो कवर करेगा ना उसका वैल्यू आ जाएगा हाफ ऑफ जीटी स्क्वायर, क्योंकि ड्रॉप करा गया है डाउनवर्ड डायरेक्शन में तो यू जीरो है, तो यहां से अपन लिखेंगे वन बाई टू, जी का वैल्यू आ गया टेन और टी स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा फाइव स्क्वायर, तो ये अपने पास में आ गया फाइव। तो टोटल वैल्यू मैं यहां से लिख सकता हूं ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव, ये आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव मीटर। इसका मतलब है लास्ट सेकंड में, बात समझे, देखो कह रहा है लास्ट सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगी वो वन ट्वेंटी फाइव है, और लास्ट सेकंड का ट्रेवल डिस्टेंस अपन जानते हैं एस एंथ जो होता है उसका वैल्यू किसके बराबर होता है, you plus यहां पर आ जाएगा जी को मैं लिख देता हूं जी बाई टू इंटू में टू एन माइनस वन, ठीक है। तो देखो इनिशियल वेलोसिटी तो किसके बराबर था, जीरो के, और इसका वैल्यू कितना है वन ट्वेंटी फाइव इंटू टू भी इधर ही ले लेता हूं, जी का वैल्यू बाई टेन ले लेता हूं, और इक्वल टू अपने पास में देखो ये इधर लेंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा और साथ में इधर बच गया अपने पास में टू एन। तो बात समझे, देखो ये आ जाएगा अपने पास वन ट्वेंटी फाइव इंटू टू, ये आ जाएगा two fifty, two fifty by ten बोलो किसके बराबर आ गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और 25 प्लस 1 ये आ जाएगा अपने पास में 26, तो 2n बराबर आ गया 26 के बराबर, तो n का वैल्यू कितना आ जाएगा अपने पास 26 बाई 2, तो बोलो टोटल किसके कितने सेकंड के बराबर आ गया 13 सेकंड। तो लास्ट सेकंड की वैल्यू आ गई अपने पास, इसका मतलब टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट भी इसका कितना रहा होगा, 13 सेकंड ही रहा होगा। बोलो क्लियर। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं, ध्यान दें आगे। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 110, ध्यान दें भाई। ठीक है, body starts falling from height h and travels distance h by 2 during last second of its motion, then time of its journey. Same उसी कंसेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन, ध्यान दो। देखो ये कह रहा है body starts falling from height h and travels distance h by 2 during last second of its motion, then time of journey is. बात समझना, देखो जैसे मान लो ये अपन ने टोटल लिया, ये हाइट h कंसीडर करी और यहां से यहां तक आने में मान लो टाइम लगा t, इस t की वैल्यू को अगर अपन h की वैल्यू को लिखना चाहें तो h इक्वल्स टू आ जाएगा half of G T square total, इसकी अगर हाइट की बात करें। फिर कह रहे हैं लास्ट सेकंड में जो ट्रेवल करा है वो h बाई टू के बराबर है, किसके बराबर है, h बाई टू के बराबर, ठीक है। मतलब total time of flight t ले लिया। अब एक अपन बात जानते हैं, देखो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट और जो लास्ट सेकंड होता है उसका वैल्यू बराबर होता है। जैसे मान लो कि मैं ऐसे बोला हूं कि पार्टिकल यहां पे टेंथ सेकंड में टकराया, इसका मतलब अपन ये बोलेंगे टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट भी कितना है, 10 सेकंड है। इसका मतलब लास्ट सेकंड का जो वैल्यू आता है, मतलब एन का वैल्यू आता है, वो हमेशा किसके इक्वल होगा, टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट के। तो लास्ट सेकंड का वैल्यू अपन बोलो क्या लेंगे, एच बाई टू। ड्रॉप किया गया, इसका मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो था, और यहां अपने पास में आ जाएगा जी बाई टू और साथ में वैल्यू आ जाएगी two n minus one, but n का वैल्यू किसके बराबर है, टी के बराबर है, है ना। मतलब लास्ट सेकंड, जैसे मान लो अपन ने बोला लास्ट सेकंड मान लो टेंथ है, इसका मतलब ये टेंथ सेकंड है, तो यहां से यहां तक आने में टाइम भी कितना लगा होगा, टेन सेकंड लगा होगा, ठीक है। अब देखो एच का वैल्यू अपने पास है, बताओ किसके बराबर, half of G T square. तो अपन लोग लिखते हैं half of G T square divided by two, this is equals to g by two, और यहां पर अपने पास में आ जाएगा टू टी माइनस वन। एक टू से एक टू कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ टाइम की अपने पास में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया, और इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को अगर अपन सॉल्व करते हैं तो अपने पास में रिजल्ट आ जाएगा two plus root two second के बराबर, इसके बराबर आएगा two plus root two second. This is the correct answer. Question number one one and one, इसमें man in a balloon rising vertically with an acceleration of 4.9 metre per second square releases a ball after 2 seconds, the balloon has left from the ground, the greatest height above the ground reached by the ball is. देखो ध्यान दो, सबसे पहले तो एक बात करते हैं, एनालाइज सिंपल करते हैं। ये g है और ये a है, तो इसको अगर अपन g मानते हैं तो इस वाले को मान सकते हैं g बाई टू, तो अपने कैलकुलेट करना आसान हो जाएगा। एक है बैलून कोई यहां से राइज करना स्टार्ट करता है दो सेकंड बाद इसमें से किसी बॉल को गिराया जाता है। इसका मतलब दो सेकंड बाद में जब इस बॉल को अपन अलग करते हैं तो बैलून की और बॉल की हाइट सेम होगी, और बैलून और जो अपने पास में बॉल है उसका वेलोसिटी भी सेम होगा, उसका डायरेक्शन भी सेम होगा। तो सबसे पहले तो अपन बैलून दो सेकंड में कितनी हाइट तक जाता है ये निकालते हैं। वन बाई टू, इसका एक्सेलरेशन है जी बाई टू, इंटू में अपने पास आ जाएगा टी स्क्वायर मतलब टू स्क्वायर, ये कैंसिल आउट हो गए तो एच का वैल्यू बचा अपने पास में जी के बराबर। ठीक है, सबसे पहली बात ये आ गई। उसके बाद जब रिलीज करा गया तो दो सेकंड में इसका वेलोसिटी चेक करते हैं, तो v equal to u, u तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, और अपन ने बोला कि a जो था उस a का वैल्यू अपने पास में जी बाई टू था और t का वैल्यू अपने पास में टू सेकंड है, कैंसिल आउट हो गया, मतलब इसको छोड़ते समय इसका वेलोसिटी था जी मीटर पर सेकंड के बराबर। जैसे इसको अलग करेंगे तो अभी अलग करने के बाद ग्रेविटी एक्सेलरेशन के अंडर आ चुका है, तो यहां से जो ये नई हाइट गेन करेगा h dash, this is equal to v square by two g, और v जो अपने पास है वो जी के बराबर था, तो अपन लोग लिख सकते हैं g square by two g, तो जी से एक कैंसिल आउट हो गया तो वैल्यू बचा जी बाई टू। तो टोटल हाइट अपन यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो सबसे पहले देखो यहाँ से यहाँ तक गया था, फिर मैक्सिमम हाइट यहाँ तक काउंट होगा जहां वेलोसिटी इसका जीरो हो जाता है। तो ये हाइट तो जी के इक्वल है और ये जी बाई टू के इक्वल है, तो टोटल जो एच का वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा g plus g by two के इक्वल, तो आंसर आ जाएगा अपना 14.7 मीटर के बराबर, राइट। चलिए जी नेक्स्ट जो अपने पास में क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 112, ये कह रहा है कण का एटी ग्राफ दर्शाया गया है, टी बराबर जीरो से टी बराबर छह सेकंड में वेग का परिवर्तन होगा। तो अपन जानते हैं देखो एटी ग्राफ द्वारा कवर किया गया क्षेत्रफल जो होता है वो क्षेत्रफल ही किस बात को व्यक्त करता है, वेग में परिवर्तन को बताता है, v final minus v initial को व्यक्त करता है। और यहां से अपन एरिया इसका कैलकुलेट कर सकते हैं, एरिया कैलकुलेट करेंगे, ऑप्शन टू आपका आंसर आएगा, that is equal to four metre per second, क्योंकि दो एरिया लेना है, एक प्लस वाला और एक माइनस वाला, क्योंकि इस डायरेक्शन में आएंगे तो एरिया नेगेटिव काउंट होगा, क्योंकि वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, वेक्टर क्वांटिटी है, डायरेक्शन मायने रखेगा। क्वेश्चन नंबर 113, एक खिलाड़ी एक गेंद को यू वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकता है उच्चतम बिंदु पर। देखो बात समझो, बहुत सिंपल बात है, यहां से पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया, इसकी हाईएस्ट ट्रेजेक्टरी है, उस इंस्टेंट पर इसका वेलोसिटी कितना होगा, जीरो, एक्सेलरेशन अपवर्ड होगा कि डाउनवर्ड होगा, माइनस जी होगा। तो कह रहा है both the velocity and acceleration of the ball are zero, ये गलत है। The velocity of the ball is u but its acceleration is zero, ये भी गलत है। The velocity of the ball is zero but its acceleration is g, ये बिल्कुल सही बात है। The velocity of the ball is u but its acceleration is, ये गलत बात है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, third option. Question number 114, इसमें बोला गया the error in the measurement of a radius of sphere is 0.1, then error in measurement of the volume is. तो देखो वॉल्यूम को जब अपन लिखते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगा four by three pi r cube के बराबर। तो ये तो देखो ये कांस्टेंट है, इसका इसमें तो कोई एरर अपने काउंट नहीं होगा, मेजर्ड वैल्यू आर है तो आर का एरर कंसिडरेबल है, तो आ जाएगा three times of percentage error in r, और आर का परसेंटेज एरर कितना है 0.3, तो वॉल्यूम में कितना आ जाएगा, सॉरी आर में 0.1 तो इसमें आ जाएगा 0.3। ओके, क्वेश्चन नंबर 115 देखें भाई, ये कह रहा है कि जल तरंगों का वेग v है ना, वेलोसिटी दे रखा है, वेवलेंथ लेमडा गिवन है, वाटर डेंसिटी रो दे रखा है। तो अपने पूछा कि ग्रेविटी एक्सेलरेशन जी पर ये डिपेंड करता है, मतलब वेलोसिटी डिपेंड करता है लेमडा रो और जी पे। तो अपने पास में वेलोसिटी के लिए इसका राइट रिलेशन फाइंड आउट करना है। तो वेलोसिटी के लिए राइट रिलेशन अपने फाइंड आउट करना है, बहुत सिंपल सी बात है, अपन जानते हैं दोनों तरफ के इसके डायमेंशंस जो हैं वो एक दूसरे को क्या करने चाहिए, इक्वेट करने चाहिए, ठीक है। और डायमेंशंस अगर अपने पास में इक्वेट करने चाहिए तो सिंपल सी बात है दोनों तरफ के यूनिट भी क्या आने चाहिए, सेम आने चाहिए। तो इन सभी इक्वेशंस को अपन कैलकुलेट कर करके यहां से अपन लिमिट कैलकुलेट कर सकते हैं। यहां जो अपने पास में वैल्यू रखी गई है, फॉर एग्जांपल जैसे ये वी स्क्वायर प्रोपोर्शनल टू दे रखा है, लेमडा दे रखा है, अपने पास में रो दे रखा है और साथ में ग्रेविटी एक्सेलरेशन दे रखा है। तो इन सब में से यूनिट मैच करेंगे अपने पास में तो ऑप्शन टू जो अपना होगा वो करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। जैसे अपन यहाँ से देखते हैं proportional to g by lambda दे रखा है, जी का यूनिट बोलो कितना होगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और जो लेमडा है उसका यूनिट भी क्या होगा, मीटर। तो यहाँ बन जाएगा metre square by second square, और इधर भी वी स्क्वायर का मतलब कौन है, metre square by second square. Okay, आसान फॉर्मेट का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 116 है, इसमें कह रहा है system has basic dimensions as density D, velocity v and area A. The dimensional representation of force in the system is. वही बहुत सिंपल सी बात है, कोई ऐसा पेयर अपने को यहां से चेक करना है जिसका डायमेंशनल फॉर्मूला जो है वो किसके बराबर आ जाए बताओ, फोर्स के बराबर आ जाए। और इसमें से जैसे अगर मान लो अपन इसको चेक करते हैं तो ऑप्शन नंबर अपने पास में जैसे मान लो फर्स्ट वाले को ही चेक कर लेते हैं। फर्स्ट वाले में एरिया, ध्यान से देखो एरिया का अपने लिख सकते हैं मीटर स्क्वायर, ठीक है जी। वी जो है वो वेलोसिटी है और वेलोसिटी का स्क्वायर अपन यहां पर लिख रहे हैं, तो अपने पास में ध्यान से देखें डी कौन है यहां पर, डी डेंसिटी है, ठीक है। तो अगर मान लो अपन लोग वेलोसिटी स्क्वायर लिखते हैं तो यह आ जाएगा metre square by second square. Density का अगर अपन लिखें तो डेंसिटी आ जाएगा केजी अपॉन मीटर क्यूब, तो अपन लोग लिख सकते हैं KG divided by metre cube, ठीक है। यहां से अपने पास ध्यान से देखो मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर है, यहां से मीटर क्यूब है तो एक मीटर बचेगा ऊपर, यह आ जाएगा KG metre per second square. किसका डायमेंशन होता है, फोर्स का, तो ऑप्शन वन ही करेक्ट हो रहा है। यूनिट से ही चेक कर लेंगे, बार बार डायमेंशन लिख के देखने की जरूरत नहीं। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 117 है, इसमें मतलब रेजिस्टेंस इज गिवन है आर वन और R two, represent percentage error के साथ में रिप्रेजेंट करना है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन अपन लोग सब जानते हैं, आर एस इक्वल टू बोलो किसके इक्वल आएगा, R one plus R two. तो यहाँ से जो अपन वैल्यूज यहाँ से रखेंगे R one plus R two के बराबर, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन और प्लस माइनस जो वैल्यू आएगा अपने पास में जीरो पॉइंट थ्री, क्योंकि एब्सोल्यूट एरर ऐड हो जाते हैं, परसेंटेज निकालते हैं। देखो जीरो पॉइंट थ्री एब्सोल्यूट एरर है डिवाइडेड बाई फिफ्टीन और इनटू में कितना आ जाएगा बताओ, हंड्रेड। यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो ये वैल्यू बन गया अपने पास में थर्टी डिवाइडेड बाई फिफ्टीन, तो वैल्यू आ जाएगा टू परसेंट। तो रेजिस्टेंस को परसेंटेज एरर के साथ में अगर रिप्रेजेंट करना है तो fifteen plus minus two percent will be the correct answer.
क्वेश्चन नंबर 118 देखें, A particle is moving in XY plane under the action of a force F such that at some instant t the components of its linear momentum, angle between force and momentum बताना है। जब भी एंगल कैलकुलेट करना हो कि नहीं दो वेक्टर्स के बीच में, तो अपने पास में डॉट प्रोडक्ट जो होता है वो एक सुटेबल तरीका होता है। और डॉट प्रोडक्ट से अगर अपन चेक करें, सबसे पहले एफ डॉट टी कर लेते हैं, एफ डॉट टी को चेक करते हैं। देखो ध्यान दें, एफ डॉट टी करेंगे तो अपने पास में the angle between F and P पूछा है, ठीक। एक्स वाई इसका मतलब लीनियर मोमेंटम गिवन है अपने को, है ना, सॉरी अपन ने मेंशन कर दिया ये F dot T, F dot P, okay F dot P, ठीक है जी। अपने को यहां गिवन है लीनियर मोमेंटम गिवन है, तो लीनियर मोमेंटम गिवन है तो इस पी वेक्टर को मैं लिख सकता हूं two cos t i cap plus two sine t j cap. और जैसा कि अपन जानते हैं फोर्स वेक्टर अपन निकाल सकते हैं, बोलो कितना आएगा dp by D T, तो यहां से आ जाएगा minus two sine t i cap और यहां से आ जाएगा plus two cos t j cap, T भी साथ में। अब इन दोनों का एफ का और पी का डॉट प्रोडक्ट करके देखेंगे, डॉट प्रोडक्ट जीरो आएगा और जीरो उन्हीं वेक्टर्स का आता है डॉट प्रोडक्ट जिनके बीच में एंगल कितना डिग्री होता है 90, तो अपने पास ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा, राइट। क्वेश्चन नंबर 119, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 119 में अपने को कोई एक हाइपोथेटिकल सिस्टम ऑफ यूनिट दे रखा है और इस हाइपोथेटिकल सिस्टम ऑफ यूनिट के अकॉर्डिंग अपने को वैल्यूज कैलकुलेट करनी है यहां से। ध्यान समझे भी, देखो ये कह रहे हैं new system of units is proposed in which unit of mass is alpha kg, unit of length is beta metre and unit of time is gamma second. What will be the value of 5 joule in the new system of unit. देखो जैसे अपन वर्क की बात करते हैं, एनर्जी की बात करते हैं यहां से, तो अपने पास में 5 जूल अपने पास आया, तो 5 जूल को अपन लोग लिख सकते हैं 5 and joule is kg metre square by second square, ठीक है, ठीक है जी। अभी कह रहा है कोई नया सिस्टम है जिसमें मास का यूनिट अल्फा केजी है, तो 1 केजी को अपन लोग लिख सकते हैं, बताओ कितना, 1 बाई अल्फा। भाई अपने पास में यहां जो यूनिट आया वो जैसे 1 केजी था वो अल्फा केजी में कन्वर्ट हो गया, जिसको अपन एक सिस्टम में 1 केजी बोलते हैं वो अल्फा केजी के बराबर आ गया। जैसे अपन इसकी बात करते हैं यूनिट का, तो यहां से अगर अपन इस केजी को लिखेंगे तो बोलो कितना आ जाएगा, 1 बाई अल्फा हो जाएगा, ठीक है। जो अपने पास में लेंथ है वो बीटा मीटर है, इसका मतलब बीटा मीटर, तो 1 मीटर को अगर अपन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे बताओ, 1 बाई बीटा के बराबर। तो यहां से अपने पास बहुत सिंपल सी वैल्यू आ जाएगी, देखो 5, इसको लिख सकते हैं 1 बाई अल्फा केजी, अब नए सिस्टम के अंदर अगर इसमें कन्वर्ट करें, मीटर स्क्वायर में बताओ कितना हो जाएगा, वन बाय बीटा स्क्वायर और यहां पर आ जाएगा मीटर स्क्वायर। अपॉन में अगर अपन इसकी बात करते हैं सेकंड स्क्वायर की, तो ये आ जाएगा वन अपॉन गामा का स्क्वायर और सेकंड स्क्वायर, ठीक है जी। अब इसको सॉल्व करें तो अपने पास में आ जाएगा फाइव अल्फा इनवर्स, साथ में आ जाएगा बीटा माइनस टू और साथ में आ जाएगा अपने पास में गामा का पावर टू, और ये आ जाएगा KG metre square upon second square, ठीक है जी। तो ऐसा ऑप्शन कौन से में मैच हो रहा है, अल्फा इनवर्स है, बीटा माइनस टू है और गामा की पावर टू है। Option two is correct answer. Okay, मतलब नए सिस्टम के अकॉर्डिंग अपने को देखना है। अब वन केजी को अपन लोग इस तरीके से कुछ लिख सकते हैं, तो ऑप्शन सेकंड अपना करेक्ट ऑप्शन बैठ जाएगा। Question number 120, The mass of a box measured by a grocer's balance is 2.3 kg. Two gold pieces of masses 20.15 gram and 20.17 gram are added to the box. The total mass of the box is. देखो ऐड करना पड़ेगा टोटल निकालने के लिए, तो टोटल निकालने के लिए क्या करेंगे बताओ, सबको पहले तो एक यूनिट में लेंगे तो आ जाएगा 2.3 केजी, ऑप्शन अपने को केजी में दे रखा है, ठीक है। इस वाले को केजी में कन्वर्ट करेंगे तो आ जाएगा 0.02015, ठीक है जी, ये भी केजी के बराबर। प्लस में अगर तीसरे वाले की बात करें तो ये आ जाएगा 0.02017 केजी और ये वाला भी केजी में था। अब इन सबको अगर ऐड करते हैं तो ऐड करने के दौरान अपन जानते हैं एडिशन में जो फाइनल आंसर होता है उसको अपन लोग राउंड ऑफ करके लिखते हैं या उसको मेंशन करते हैं after least places of decimal. तो डेसिमल के बाद में सबसे कम से कम प्लेस कौन से वाले में है, थ्री वाले में। तो इसके बाद जो रिजल्ट अपने पास में आता है उस रिजल्ट को अपन लोग लिख सकते हैं that will be equal to 2.3 KG. सबको ऐड करने के बाद यहीं तक कर देंगे, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा 2.3 केजी। क्वेश्चन नंबर 121 देखो, ये कह रहा है एक वस्तु को एच ऊंचाई की मीनार से क्षितिज दिशा में under root two G H वेग से प्रक्षेपित किया जाता है। यह क्षितिज धरातल पर मीनार से एक्स दूरी पर जाकर गिरती है, तो एक्स का मान होगा, ठीक है। बात समझो, देखो ये कितनी दूरी पर जाकर गिरता है, एक्स दूरी पर, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है। ये अपन ने कोई मान लो बिल्डिंग ले लेते हैं, ये इस बिल्डिंग का हाइट जो अपने पास है वो एच के बराबर है, और इस तरफ जो इसको प्रोजेक्ट किया है इस वेलोसिटी का वैल्यू है under root two G H. पहले तो यहां से आगे टकराएगा तो टाइम कैलकुलेट करेंगे, तो टी का वैल्यू आ जाएगा under root of two H upon G, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का वेलोसिटी कितना है वी, तो एक्स का जो वैल्यू होता है वो अपन जानते हैं वी एक्स इंटू टी के बराबर, ठीक है। वी एक्स का वैल्यू आ गया under root two G H, और जो अपने पास में टाइम का वैल्यू है वो आ जाएगा under root of two H by G, तो रूट से रूट तो क्या हो जाएगा कैंसिल आउट, और आंसर अपने पास में कितना बचेगा टू एच, ये आंसर हो जाएगा अपना। क्वेश्चन नंबर 121 ध्यान दें, रिलेटिव मोशन का क्वेश्चन है। At a metro station a girl walks up a stationary escalator in time t1, if he remains stationary on the escalator, जब ये चल रहा है, ठीक है, then the escalator takes her up in time t2, the time taken by her to walk up on the moving escalator will be, ठीक है। देखो बात क्या कर रहा है, ध्यान दो। ए मेट्रो स्टेशन में a girl walks up a stationary escalator in time t1, if she remains cost, uh, stationary on the escalator then the escalator takes her up in time t2, the time taken by her to walk up on the moving escalator will be, ठीक है जी। ये लैंग्वेज शायद एक बार इधर से चेक कर लेते हैं अपन। मेट्रो स्टेशन पर लड़की टी वन समय में एक स्थिर चलायमान सीढ़ी पर चढ़ती है, यदि वह चलायमान सीढ़ी पर स्थिर रहती है तो सीढ़ी उसे टी टू समय में ले जाती है, तो गतिमान सीढ़ी पर उसके द्वारा चढ़ने में लिया गया समय होगा, ठीक है। तो देखो बात समझो ध्यान से, मान लो ये एस्केलेटर था, किसी भी डिस्टेंस का अपन मान लेते हैं, और अगर मान लो ये स्टेशनरी है, डिस्टेंस को मैं एल मान लेता हूं, तो टाइम टी वन का जो वैल्यू आएगा उसको अपन लोग लिख सकते हैं एल बाई वी, ठीक है जी। दूसरी कंडीशन देखो, इसका मतलब जो अपने पास में इसकी वेलोसिटी है वी का, इसको अपन लोग लिख सकते हैं एल बाई टी वन, ठीक है जी। उसके बाद में इसके द्वारा जो चलायमान सीढ़ी पर चढ़ती है, मेट्रो स्टेशन पर एक लड़की टी वन समय में एक स्थिर चलायमान सीढ़ी पर चढ़ती है, ठीक है, रेस्ट पर है। यदि वह चलायमान सीढ़ी पर स्थिर रहती है तो सीढ़ी उसे टी टू समय में ऊपर ले जाता है। जैसे मान लो कि एस्केलेटर चल रहा है, मान लो किसी भी वेलोसिटी से, और ये इसके ऊपर स्टैंड करे तो इसको यहां तक पहुंचने में मान लो समय लगता है टी टू। तो अब एक्चुअल में ये चल रही है या सीढ़ियां चल रही हैं, सीढ़ियां चल रही हैं, तो टी टू का जो वैल्यू आएगा वो L upon velocity of escalator आएगा, ठीक है। तो वेलोसिटी ऑफ एस्केलेटर का जो वैल्यू आएगा वो अपने पास में बन गया एल अपॉन टी टू के बराबर। अभी कह रहा है कि मान लेते हैं कि दोनों ये साथ साथ चलते हैं। अगर मान लो कि ये सीढ़ी भी चल रही है और सीढ़ी के साथ साथ ये भी चले, ये भी चले, इसका मतलब ध्यान दो दोनों साथ साथ चलेंगे तो इसकी वेलोसिटी जो आएगी v velocity of girl plus velocity of escalator हो जाएगा। तो अब जो टाइम का वैल्यू आएगा टी का, वो आ जाएगा L upon V plus V E, velocity add हो जाएगी, टाइम रिड्यूस हो जाएगा। तो अपने पास में यहां से अपन लोग लिख सकते हैं वी का वैल्यू, बोलो वी का वैल्यू क्या था, एल बाई टी वन था, और वी ई का वैल्यू क्या था, एल बाई टी टू था। तो कैलकुलेट करेंगे तो आंसर अपने पास में आ जाएगा T one T two upon T one plus T two. Value put करनी है और कुछ बड़ी बात नहीं है, ठीक है। सबसे पहले एस्केलेटर रेस्ट पर है, सीढ़ियां नहीं चल रही हैं। दूसरी कंडीशन के अंदर क्या था अपने पास में, सीढ़ियां चल रही हैं और लड़की उसके ऊपर स्टेबल है, स्टेशनरी है, और तीसरी कंडीशन में दोनों ही चल रहे हैं। दोनों चलेंगे तो रिलेटिव वेलोसिटी दोनों की ऐड हो जाएगी v प्लस वी के बराबर, और टाइम कैलकुलेट होगा वो L upon V plus V E के टर्म्स में आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 123 देखें। The position of an object moving along x axis is given by x equal to a plus bt square. A का वैल्यू 8.5 है, b का वैल्यू 2.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, t को सेकंड में मेजर किया गया है, velocity of the object at t equal to 2 second. तो बहुत आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं भाई, जो वेलोसिटी होता है उसको अपन कैसे लिखते हैं बताओ, dx by dt। कैसे लिखते हैं, dx by dt। तो ये a plus b t square के टर्म्स में गिवन है, तो a का तो डिफरेंशिएशन जीरो आ जाएगा। उधर की अगर अपन बात करें तो ये आ जाएगा अपने पास में टू बी टी के बराबर, किसके बराबर आएगा, टू बी टी, और टू बी टी दे रखा है तो अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। टू बी टी, बी का वैल्यू बोलो किसके बराबर गिवन है भाई, 2.5, और टी का वैल्यू कितना गिवन है, 2 सेकंड, तो हो जाएगा 5 इंटू दो कितना आ गया, दस, दस मीटर पर सेकंड आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 124, इसमें बोला the position time graph for two childrens A and B returning from their school to their homes P and Q respectively are shown in the figure in the graph. Choose the incorrect statement regarding the graph. ठीक है, इनकरेक्ट देखना, ध्यान दो। यहां से कुछ अपने को ये चेक करना है, बात समझना ध्यान से। सबसे देखो ये वाला जो ए है वो तो कितने सेकंड पे चल रहा है, 0 सेकंड पे। कितने सेकंड पे है, 0 पे। ये कुछ समय बाद चलना स्टार्ट हुआ है, ठीक है भाई, कुछ समय बाद चलना स्टार्ट हुआ है। और इसमें से एक कंडीशन और देख लेते हैं, एक्स टी ग्राफ है, तो इस वाले एक्स टी ग्राफ में से आप एक बात समझ सकते हैं, VB is greater than VA है। वेलोसिटी ऑफ बी किससे ज्यादा है, VA से। और जब ये पहुंच रहे हैं तो पहुंच रहे हैं अलग अलग टाइम पे पहुंच रहे हैं, बताओ सेम टाइम पे पहुंच रहे हैं, सेम टाइम पे, ठीक है, टाइम दोनों का सेम है। तो यहां से अपन क्या कह रहे हैं, बात समझो। देखो ए बी की तुलना में स्कूल के अधिक निकट रहता है, ए बी की तुलना में स्कूल से जल्दी रवाना होता है। देखो ए क्या है, ए, यहां से अपने बोल रहे हैं कि ए जो है वो बी की तुलना में स्कूल से जल्दी रवाना होता है। जल्दी का मतलब टी का वैल्यू कितना है बताओ, 0 सेकंड है, और ये कुछ समय बाद चलना स्टार्ट हो रहा है, कुछ ही समय टी पे, ठीक है। ये कह रहा है ए बी की तुलना में अधिक तेजी से चलता है, नहीं, ढाल किसकी ज्यादा थी, बी वाले की, तो V B greater than V A होगा। नेक्स्ट है ए तथा बी दोनों समान समय पर घर पहुंचते हैं, तो गलत बात है सही बात है बताओ, बिल्कुल सही बात है कि भाई यहां जो पहुंचने का समय है दोनों का, ये समय बोलो अलग अलग है या सेम है बताओ, सेम है, इसका मतलब दोनों समान समय पर पहुंचते हैं। तो इनमें से अपने को इन ग्राफों के संदर्भ में गलत स्टेटमेंट चुनना है। ए बी की तुलना में स्कूल के अधिक निकट रहता है, ठीक है भाई, अगर डिस्टेंस की बात करें तो इसमें कह रहा है ए जो है वो बी की तुलना में स्कूल के अधिक निकट रहता है, तो बिल्कुल सही बात है। देखो ए चलेगा यहां तक की डिस्टेंस और बी चलेगा यहां तक की डिस्टेंस, मीटर में आ रहा है, ठीक है। ए बी की तुलना में स्कूल से जल्दी रवाना होता है, बिल्कुल सही बात है। ए तथा बी दोनों समान समय पर घर पहुंचते हैं, बिल्कुल सही बात है। ए बी की तुलना में अधिक तेजी से चलता है, ये गलत स्टेटमेंट है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला। क्वेश्चन नंबर 125 देखें, कह रहा figure shows the displacement time graph of the particle moving on the x axis, ठीक है। तो इसमें से अपने को एक्स टी ग्राफ दिखाया गया है और इस एक्स टी ग्राफ में अपने को समझना है। देखो यहां पे मान लो इस वाले की पोजीशन अपन चेक करें तो देखो ये एक्स टी ग्राफ की ढाल पॉजिटिव है तो वेलोसिटी मैं बोल देता हूं पॉजिटिव है, और ढाल बदल रही है, कांस्टेंट है कांस्टेंट, तो अपन ये बोल देते हैं वेलोसिटी पॉजिटिव एंड कांस्टेंट है। और यहां आते ही पार्टिकल बताओ किस पर आ जाता है, रेस्ट पर आ जाता है। तो कह रहा है the particle is at rest, ठीक है, the particle is continuously going along x axis, the velocity of the particle increases up to time t naught and then becomes constant. देखो कांस्टेंट नहीं होगा यहां पर, पार्टिकल चलेगा या रेस्ट पर आ जाएगा, रेस्ट पर। The particle moves moves at a constant velocity up to a time t naught and then stops. बिल्कुल सही बात है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फोर। कंटिन्यूअसली चल नहीं रहा ना टी टाइम तक, यहां जाने के बाद में किस पर आ जाएगा, रेस्ट पर। तो टी नॉट तक इसकी वेलोसिटी लगातार बढ़ेगी, उसके बाद में कहां पर आ जाएगा, रेस्ट पर आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 126 देखें, ये कह रहा है बस 10 मीटर पर सेकंड की चाल से एक सड़क पर गति कर रही है, एक स्कूटर वाला 100 सेकंड में बस से आगे निकलना चाहता है। यदि बस स्कूटर वाले से 1 किलोमीटर दूरी पर है तो स्कूटर वाले की बस का पीछा करने के लिए चाल क्या होनी चाहिए। देखो ध्यान दो, कितने सेकंड में क्रॉस करना चाह रहा है, 100 सेकंड में। बस कितने वेग से जा रही है बताओ, 10 मीटर प्रति सेकंड से, ठीक है। और ये कितनी दूरी पर पीछे है, 1 किलोमीटर। तो कोई दिक्कत नहीं, देखो बात समझो ध्यान से, एक कंडीशन बस की मान लेते हैं, एक यहां पर स्कूटर की मान लेते हैं, दोनों के बीच में दूरी का मान कितना है बताओ, 1000 है, मीटर के बराबर है। और कितने सेकंड में क्रॉस करना चाह रहा है, टी का वैल्यू बोलो कितना हो जाएगा, 100 सेकंड हो जाएगा। तो मान लो इसने वी वेलोसिटी से चलना स्टार्ट किया और बस आगे कितने से जा रही थी बताओ, 10 से। तो अगर इन दोनों का आपेक्षिक वेग लें तो relative velocity of scooter with respect to bus बोलो कितना आ जाएगा, v माइनस टेन हो जाएगा। ऐसा इसलिए लिखा क्योंकि v should be greater than 10, ठीक है। अब टाइम का वैल्यू बोलो किसके बराबर आएगा, डिस्टेंस बोलो कितनी है, 1000 है, और वेलोसिटी यहां पर किसके बराबर है बताओ, v माइनस टेन। तो t का वैल्यू अपने को गिवन है, बोलो कितना सेकंड है, 100 सेकंड है। यहां 100 रखूंगा तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, इधर बचेगा 10, तो v माइनस दस बराबर आएगा 10, तो v का वैल्यू अपने पास में कितना आ जाएगा, 20 मीटर पर सेकंड। तो option 4 will be correct answer. हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर अपने पास में है 127, ठीक है। इसमें बोला है particle starts from point A, moves along a straight line path with an acceleration given by a equal to p minus qx, where p, q are constants and x is distance from point A. The particle stops at point B, the maximum velocity of the particle is. देखो एक्सेलरेशन दे रखा है x के टर्म्स में, तो अपन लोग लिख सकते हैं v dv by dx, बोलो कितना होगा, 0। इसका मतलब sorry v dv by dx को अपन लोग लिख सकते हैं p minus q x। Okay, maxima की बात करें तो पोजीशन के साथ में अगर वेलोसिटी मैक्सिमम होगा तो dv by dx zero होगा, dv by dx zero होगा तो p minus q x equal to कितना आएगा, 0 आएगा। और अपने पास में जो x का वैल्यू आएगा वो x का वैल्यू आ जाएगा p बाई क्यू के बराबर।
ठीक है जी, अब वेलोसिटी मैक्सिमम निकालना है। अगर वेलोसिटी का फॉर्मूला निकालें दोनों तरफ से क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो यहां पर अपने पास बच जाएगा वी स्क्वायर बाई टू। ठीक है जी, ठीक है, एक्स को इधर ले लेते हैं डी एक्स इंटीग्रेट करने के लिए, तो अपने पास में बच जाएगा यहां से पी एक्स माइनस का q x square by two. Maximum velocity निकालनी है और वेलोसिटी मैक्सिमम कहां पर होगी, x equal to P by Q पे होगी। तो पी बाई क्यू को वैल्यू पुट कर देते हैं यहां से, x equal to P by Q, तो यहां जाएगा पी स्क्वायर बाई क्यू के बराबर, और यहां भी ऐसे ही वैल्यू अपन पुट करेंगे एक्स का पी बाई क्यू के बराबर, तो यहां से P square by Q square होगा, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो पी स्क्वायर बाई टू ही बचेगा। तो यहां से अपने पास में आ जाएगा वैल्यू अगर लिखें तो पी स्क्वायर बाई क्यू के बराबर, ठीक है, P square by two Q के बराबर। तो टू से टू क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो वी स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा पी स्क्वायर अपॉन क्यू, तो वी का वैल्यू अपने पास आ जाएगा P upon root Q. This is the answer. Okay जी, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 128। An object falling through a fluid is observed to have acceleration given by a equal to g minus bv, where g gravitational acceleration, a and b is constant. After a long time of release, it is observed to fall with a constant speed. The value of constant speed is, अपने को उस कांस्टेंट वेलोसिटी को फाइंड आउट करना है कि अपने पास में यहाँ पर सबसे पता है कि जब रिलीज करा गया है तो इनिशियल वेलोसिटी अपने पास में जो थी वो किसके बराबर थी, जीरो के। और उस कांस्टेंट वेलोसिटी को अगर कैलकुलेट करना है तो कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब है कि एक्सेलरेशन ऑफ द पार्टिकल रहेगा या एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अपन लोग बोल सकते हैं जहां वेलोसिटी कांस्टेंट वहां g माइनस बी वी बराबर जीरो, तो g इक्वल्स टू कितना आ जाएगा बताओ, बी वी, तो v का वैल्यू अपने पास में आ जाएगा g अपॉन b के बराबर। तो option number first is the correct answer. 129 देखें भाई, in the given VT graph the distance travelled by the body in 5 seconds will be, distance पूछा है तो डिस्टेंस के लिए कभी भी डिस्टेंस नेगेटिव नहीं होती है, तो जो भी पॉजिटिव नेगेटिव जितने भी एरियाज हैं वो बोलो कोई सब्ट्रैक्ट होंगे या सारे ही ऐड होंगे, सब ऐड हो जाएंगे। तो यहां से ऐड करके अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, सुटेबल आंसर निकाल सकते हैं। 130 देखें भाई, position x of a particle with respect to time t along x axis is given by x equal to 9t square minus t cube, where x is in meters and t in seconds. What will be the position of the particle when it achieves maximum speed along the x axis? देखो मैक्सिमम स्पीड, तो मैक्सिमम स्पीड की बात करें सबसे पहले तो स्पीड कैलकुलेट कर लेते हैं। बोलो कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा dx by dt, तो ये वैल्यू आ जाएगा अपने पास में 18t के बराबर, ठीक है, और साथ में यहां से वैल्यू आ जाएगा उसको अपन लोग लिख सकते हैं 3t स्क्वायर, ये वेलोसिटी का फॉर्मूला आ गया। तो v इक्वल टू अपने पास में है 18t minus three t square. अभी कह रहा है कि ऐसी पोजीशन बतानी जब ये मैक्सिमम स्पीड गेन कर ले। मैक्सिमम स्पीड का मतलब टाइम के साथ में तो अपन बोल सकते हैं डीवी बाई डी टी का वैल्यू कितना आएगा, जीरो आएगा मैक्सिमा के लिए। तो यहाँ से डीवी बाई डी टी करेंगे तो 18 आ गया, माइनस यहाँ से करेंगे तो कितना आ जाएगा बताओ, 60 हो जाएगा, और इक्वल टू कितना आएगा बताओ, जीरो, क्योंकि वेलोसिटी डीवी बाई डी टी किसके बराबर आना चाहिए, जीरो। तो डीवी बाई डी टी अपन ने कैलकुलेट किया तो ये 18 बन गया और ये 60 बन गया। तो यहाँ से टी का वैल्यू अगर अपन चेक करें तो ये 3 सेकंड के बराबर आ जाएगा। तो 3 सेकंड पे वेलोसिटी मैक्सिमम है, इस टी की वैल्यू को इस पोजीशन वाली इक्वेशन में रखते हैं तो x equal to nine into three square minus का थ्री का क्यूब, तो वैल्यू अपने पास आ जाएगा ये नाइन, नाइन इंटू नाइन कितना हो गया एटी वन, माइनस का यहाँ से वैल्यू आ जाएगा कितना ट्वेंटी सेवन। तो इस वैल्यू को अपन कैलकुलेट कर सकते हैं तो आंसर अपना आ जाएगा 54 मीटर, राइट। बहुत सिंपल सी बात है, मैक्सिमा का ही केस है, इससे पहले भी अपन ने कैलकुलेट कर लिया, तो 54 मीटर क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखें 131, इसमें है rain is falling vertically with a speed of 35 metre per second, मतलब ये वी आर है और मैग्नीट्यूड की अगर अपन बात करें 35 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। Wind start blowing after some time with a speed of 12 metre per second from east to west direction. देखो अपने पास में अगर ये डायरेक्शन की बात करें ईस्ट है और ये वाला डायरेक्शन वेस्ट है, तो ईस्ट टू वेस्ट इस डायरेक्शन के अंदर ये ब्लो करने लगे और इसका वेलोसिटी आ गया 12 मीटर पर सेकेंड के बराबर, ठीक है जी। At what angle with the vertical should a boy waiting at a bus stop hold his umbrella to protect himself from the rain. देखो विंड का डायरेक्शन ये है, रेन का वर्टिकल डायरेक्शन ये है, तो जो अपने पास में बॉय जो स्टेशनरी था उसके रेस्पेक्ट में जो एयर ये रेन फॉल करता हुआ दिखेगा इस डायरेक्शन में दिखेगा, ठीक है जी। इस डायरेक्शन में दिखेगा, एंगल को अपन ने कितना मान लिया थीटा, तो अपन ये मान सकते हैं, बोलो यहां से अगर मैं टेन थीटा कैलकुलेट करूं तो टेन थीटा का वैल्यू बोलो किसके बराबर आ जाएगा, ये 12 है ये 35 है, तो इसका वैल्यू आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन थर्टी फाइव, ठीक है जी। तो ट्वेल्व अपॉन थर्टी फाइव, तो थीटा का वैल्यू बोलो कितना आ जाएगा tan inverse twelve upon thirty five. ये वर्टिकल से एंगल है, ये थीटा होगा, तो इधर भी वर्टिकल से एंगल देखूंगा तो किसके बराबर आ जाएगा थीटा, ठीक है जी। ये क्वेश्चन नंबर अपना 131। क्वेश्चन नंबर 132 देखें, a river is flowing from west to east, अपन ये मान लेते हैं इस डायरेक्शन में जा रहा है और इसमें जो स्पीड ऑफ फ्लो है वो 5 मीटर पर सेकंड है। A swimmer can swim in still water, मतलब ये स्विमर का वेलोसिटी दे रखा है इस रिवर के रेस्पेक्ट में at a speed of 10 metre per second. If he want to starts from point A on the south bank, मतलब ठीक है किसी एक बैंक से ये मान लेते हैं साउथ बैंक मान लेते हैं, ये वाला नॉर्थ मान लेते हैं, ठीक है।
South bank and reach opposite point B on the north bank, in what direction he should swim. तो अपन जानते हैं, देखो ध्यान दो, अगर शॉर्टेस्ट पाथ के अलोंग इसको ट्रेवल करना है तो इसको अपस्ट्रीम किसी एंगल से जंप करना पड़ेगा, और यहाँ से जो इसका वैल्यू गिवन है वो वैल्यू कितना है, 10 मीटर पर सेकंड के बराबर है। और अगर इसको इस डायरेक्शन में जस्ट अपोजिट जाना है तो अलोंग द फ्लो क्या होना चाहिए, रिलेटिव वेलोसिटी जीरो होना चाहिए। ये तभी पॉसिबल है जब इधर रिवर का कितना हो 5 और इधर वाले का अपने पास में 10 साइन थीटा आ गया। अगर ये वेलोसिटी और ये वेलोसिटी दोनों इक्वेट कर जाएं तो रिलेटिव वेलोसिटी जीरो होगा। तो अपन लोग बोल सकते हैं 10 sine theta this is equals to 5। तो साइन थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा 1/2, 1/2 कहां पर होता है, थीटा इक्वल्स टू 30 डिग्री पे। ठीक है जी, तो आंसर क्या आ जाएगा 30 डिग्री। और 30 डिग्री अगर ये डायरेक्शन की बात करते हैं तो ये साउथ है, ये वाला नॉर्थ है, और ये वाला कौन सा है, वेस्ट है, और ये वाला ईस्ट है। तो 30 डिग्री क्या आ जाएगा, वेस्ट ऑफ नॉर्थ, ये आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर 3। 133 देखें भाई, एक कण मूल बिंदु से t बराबर 0 पर 5 आई कैप मीटर पर सेकंड से चलना स्टार्ट करता है, 5 आई कैप मीटर पर सेकंड से, ठीक है, तथा एक बल के अधीन एक्स वाई तल में गति करता है जो 3 I cap plus 2 J cap metre per second square है। तो अपन ये बोल देते हैं इधर एक बल लग रहा है, इस बल का जो अपने पास में वैल्यू दे रखा है, नियत त्वरण दे रखा है, सॉरी ओके, जो एक नियत त्वरण उत्पन्न करता है, एक बल के अधीन एक्स वाई तल में गति करता है जो इतने परिमाण का त्वरण उत्पन्न करता है। तो इधर वाला त्वरण आ गया थ्री आई कैप और वाई डायरेक्शन वाला त्वरण आ गया टू जे कैप। ठीक है जी, कण के उस क्षण पर वाई निर्देशांक तथा एक्स क्या होंगे, इसके एक्स निर्देशांक 84 मीटर है। कितने मीटर बताओ, 84। The y coordinate of the particle at the instant when its x coordinate is 84 meter। देखो बात समझो ध्यान से, ये x डायरेक्शन में कितनी वेलोसिटी से चलना स्टार्ट कर रहा था, 5 मीटर पर सेकंड, ये इनिशियल ux है। ठीक है जी, तो अगर अपन टाइम का वैल्यू कैलकुलेट करें और 84 मीटर दिया तो अपन जानते हैं x equal to u x t plus half of a x t square. तो यहां से वैल्यू लिया, x का वैल्यू बोलो कितना मीटर, 84 है, this is equals to u x t लिखेंगे तो यू एक्स का जो अपने पास में वैल्यू है वो बोलो कितना था, 3 इंटू टी आ गया, प्लस यहां से अगर कैलकुलेट करेंगे one by two, a x का वैल्यू भी किसके बराबर है बताओ, सॉरी यू एक्स कितना 5 है, ओके 5, और जो अपने पास में ए एक्स है वो 3 है, इंटू में कौन आ जाएगा टी स्क्वायर। यहां से टाइम का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, उसके बाद में जो वाई डायरेक्शन का कोऑर्डिनेट है उस वाई को बोलो क्या लिखेंगे अपन, यू वाई टी प्लस में half of a y t square. तो अपन ये जानते हैं ये वाली वैल्यू तो किसके बराबर है, जीरो, क्योंकि इनिशियली वाई डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी था ही नहीं। तो यहां से ए वाई का वैल्यू अपने को पता है, बोलो ए वाई किसके बराबर है, ए वाई यहां से है, एक्सेलरेशन दे रखा है टू जे कैप के बराबर, ठीक है। तो अपन ये बोल सकते हैं y इक्वल्स टू यहां जाएगा वन बाई टू, साथ में जो वैल्यू आएगी अपने पास में ए वाई वो भी बोलो किसके बराबर है, टू के, और यहां से किसका वैल्यू आ जाएगा टी स्क्वायर। तो यहां से जो टी का वैल्यू कैलकुलेट होगा वो टी का स्क्वायर ही कौन सा कोऑर्डिनेट होगा, वाई कोऑर्डिनेट होगा। तो अपन कैलकुलेट कर सकते हैं इसको यहां से। तो अगर अपन कैलकुलेट करेंगे यहां से तो टी का वैल्यू कैलकुलेट करने से सिक्स सेकंड आ जाएगा और आंसर जो अपने पास में आ जाएगा वो थर्टी सिक्स मीटर के आंसर आ जाएगा। तो option three will be correct answer, right. Question number one thirty four, इसमें बोला कि क्रिकेट गेंद को तीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से क्षितिज से तीस डिग्री पर प्रक्षेपित किया जाता है, गेंद द्वारा धरातल पर वापस आने में लिया गया समय होगा। देखो क्षितिज से तीस डिग्री पे तीस मीटर पर सेकंड पे फेंका है, तो अपन लोग जानते हैं total time of flight T का वैल्यू कितना होता है, two U sine theta by G. Basic है, आप लोग वैल्यू रख के आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। वन थर्टी फाइव देखें, दो प्रक्षेपे समान बिंदु से समान चाल से क्षितिज के साथ प्रक्षेप्य कोण साठ डिग्री व तीस डिग्री पर गोली चलाते हैं, निम्न में से कौन सा एक सत्य है? देखो बात समझो, साठ डिग्री और तीस डिग्री दोनों ही क्षितिज से हैं, इसका मतलब ये एक दूसरे के पूरक कोण है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होता है तो उनकी परास क्या होती है, समान होती है, ठीक है। उनकी अधिकतम ऊंचाई समान होगी, ये गलत होगा, ऊंचाई अलग अलग। उच्चतम बिंदु पर इनका वेग समान होगा, कोण ही अलग अलग है, और उच्चतम बिंदु पर कोण का मान क्या होता है, you cos theta होता है, तो थीटा का मान सबका अलग अलग है, प्रक्षेपण कोण तो वेग का मान भी अलग अलग होगा, तो ये भी गलत आ गया। उनका उड्डयन काल समान होगा, क्योंकि टी का मान समान कैसे होगा, टी बराबर क्या होता है, two U sine theta upon G, तो प्रोजेक्शन एंगल सबका अलग अलग है, तो, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, option number one. Question number one thirty six देखें, इसमें कह रहा है कि दो कणों को समान बिंदु से समान ऊर्ध्वाधर तल में एक साथ फेंका जाता है, दोनों की चालें अलग अलग हैं तथा क्षितिज के साथ अलग अलग कोणों पर है, एक दूसरे एक एक के द्वारा अनुसरित पथ दूसरे के द्वारा देखने पर होगा। देखो पथ कैसा होगा ये डिपेंड करता है एक्सेलरेशन पे, मोस्टली डिसाइड होता है। तो दोनों को ही समान तल में फेंका है, ऊर्ध्वाधर फेंका है, इसका मतलब दोनों का त्वरण गुरुत्वीय त्वरण है, इसका मतलब दोनों का आपेक्षिक त्वरण जो आएगा वो कितना आ जाएगा बताओ, जीरो, और आपेक्षिक त्वरण जीरो आ रहा है, त्वरण जीरो वहीं पॉसिबल हो सकता है जहां पाथ कैसा अपीयर होता है, स्ट्रेट लाइन अपीयर होता है। तो आंसर अपने पास में आ जाएगा एक ऊर्ध्वाधर एक सरल रेखा जो क्षितिज के साथ एक नियत कोण पर बनी रहेगी, क्योंकि दोनों को समान कोण पे फेंका है कि अलग अलग कोण पे फेंका है, अलग अलग, तो किसी एंगल पर एक पाथ दिखाई देगा, और option four will be the correct answer. ये अपना क्वेश्चन नंबर वन थर्टी सिक्स था, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी सेवन। ध्यान दें, देखो क्वेश्चन नंबर वन थर्टी सेवन में अपने पास में मेंशन है कि the speed of a projectile at its maximum height is root three by two times its initial speed. If the range of the projectile is p times the maximum height attained by it, then p equals to. देखो क्या कह रहा है, बहुत सिंपल सी बात है। The speed of a projectile at its maximum height, मान लेते हैं कि अपने पास में अपन इस बॉडी को किसी एंगल से प्रोजेक्ट किया होगा, तो मैक्सिमम हाइट पर जो इसका वेलोसिटी आएगा वो u cos थीटा आया होगा, स्पीड जो इसका था, ठीक है। और ये कितने टाइम्स है बताओ, थ्री टाइम्स है। इफ द, uh, जो अपन बोलते हैं the speed of a projectile at its maximum height is root three by two times its initial speed, तो इनिशियल स्पीड कितना हो गया, यू हो गया। तो अपन लोग ये बोल सकते हैं u cos the speed of a projectile at its maximum height is root three by two times, ठीक है। तो अपन बोल सकते हैं u cos theta this equals to root three by two times, और किसका root three by two times है बताओ, इनिशियल स्पीड। तो u से u क्या हो गया, कैंसिल आउट। तो अपने पास में cos थीटा का वैल्यू बोलो कितना है, रूट थ्री बाई टू। और रूट थ्री बाई टू जो वैल्यू होता है अपन ये सब जानते हैं, ये थीटा इक्वल्स टू कितना डिग्री आ जाएगा, थर्टी। तो अपन ने बोल दिया कितने एंगल पे प्रोजेक्ट करा गया, थर्टी पे प्रोजेक्ट किया गया। अब कह रहा है कि जो अपने पास में रेंज है, projectile is p times the maximum height attained by it, then p equals to. तो देखो h का फॉर्मूला अपन जानते हैं, स्पीड तो दोनों का सेम है, तो h प्रोपोर्शनल टू आ जाएगा, बोलो किसके बराबर आता है, h equal to u square sine square theta upon में आता है टू जी। और रेंज जो आता है उस रेंज को अपन लोग क्या लिख सकते हैं बताओ, u square two sine theta cos theta और अपॉन में कौन आ जाएगा बताओ, जी। अब इन दोनों का रिलेशन अपन फाइंड आउट कर लेंगे। थीटा का वैल्यू अपने को पता है, बोलो थीटा कितना है, thirty degree. U square by g से यू स्क्वायर बाई जी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ से वैल्यू रख के अपन एक पर्टिकुलर रिलेशन निकाल सकते हैं, और यहाँ से जो अपने पास में सुटेबल ऑप्शन आएगा वो ऑप्शन अपना आ जाएगा फोर रूट थ्री के बराबर। इसके बराबर आएगा फोर रूट थ्री, जो आपके आंसर की में और एज पर सॉल्यूशन गिवन है, आप कैलकुलेट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 138 देखें भाई, एक कण 10 मीटर प्रति सेकंड वेग से पूर्व दिशा में गति कर रहा है, 5 सेकंड बाद ये उत्तर दिशा में 10 मीटर प्रति सेकंड से चलने लग जाता है, तो इस समय में कण का औसत त्वरण क्या होगा? देखो औसत त्वरण निकालना है तो औसत त्वरण निकालने का मतलब है delta v by delta t. Delta v का मतलब है वेलोसिटी वेक्टर में आने वाला चेंज। अपन यहां से वैल्यू रख लेते हैं, देखो ध्यान दो, 10 मीटर प्रति सेकंड वेग से पूर्व दिशा में जा रहा है तो अपन ऐसे मान लेते हैं पूर्व दिशा को अपन एक काम करते हैं आई कैप मान लेते हैं, उत्तर को अपन जे कैप मान लेते हैं, इस वाले पश्चिम को माइनस आई कैप मान लेते हैं और इस वाले को माइनस जे कैप मान लेते हैं, ठीक है। और डेल्टा वी अगर अपन निकालें तो डेल्टा वी पे डिपेंड करेगा, तो बोलो कितना होता है, v final minus v initial. अब बताओ वी फाइनल कितना है, कौन सी दिशा में जा रहा है, उत्तर दिशा में, इसका मतलब वी फाइनल को लिख सकते हैं दस जे कैप और यहां जाएगा माइनस दस आई कैप।
इनिशियल वेलोसिटी कितना था, दस था, इसका मतलब दस जे कैप और माइनस दस आई कैप में आएगा। तो वेलोसिटी में मैग्नीट्यूड का परिमाण निकालें तो कितना आ जाएगा, दस रूट दो, ठीक है। Direction J cap minus I cap कौन सा डायरेक्शन होगा, J cap minus I cap ये वाला डायरेक्शन है, इसको अगर अपन देखते हैं तो ये वाली डायरेक्शन कौन सी है, नॉर्थ है, और ये वाली डायरेक्शन कौन सी है, वेस्ट है। <coughs> तो कौन सी दिशा में है, उत्तर पश्चिम में। वैल्यू निकालनी अपने को त्वरण की, तो इसका परिमाण में जो वैल्यू आ रहा है वो दस रूट दो आ रहा है। अगर परिमाण कैलकुलेट करें डिवाइडेड बाई समय कितना लगा पांच, तो यहाँ आ जाएगा टू रूट टू, तो आंसर आ जाएगा अपने पास two root two metre per second square और उत्तर पश्चिम दिशा के अंदर बन जाएगा। वन थर्टी नाइन देखें, I cap plus J cap की दिशा में इकाई सदिश है। बहुत सिंपल बात है, ये एक वेक्टर है और वेक्टर में किसका डिवाइड करना है बताओ, इसके परिमाण का, और परिमाण कितना होता है इसका रूट दो, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी देखें, ए का वैल्यू है three I cap plus four J cap के द्वारा एक्स एक्सिस के साथ बनाया गया कोण है, तो ये थ्री आई कैप है, ये वाला फोर जे कैप है, ये एंगल देखना अपने को थीटा, तो मैं टेन थीटा ले लेता हूं, टेन थीटा किसके बराबर आता है फोर बाई थ्री के, फोर बाई थ्री आएगा कितना degree, fifty three degree. Question number one forty one देखें, ये A plus B cross A minus B का मान होगा। क्रॉस प्रोडक्ट कर लेते हैं अपन, जानते हैं, देखो ए क्रॉस ए आ जाएगा पहले, फिर माइनस का ए क्रॉस बी आ जाएगा, अगर सबको अपन करते जाते हैं, उसके बाद आ जाएगा अपने पास में बी क्रॉस ए, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा बी क्रॉस बी, ठीक है ना, और बी क्रॉस बी कितना हो गया जीरो, ए क्रॉस ए भी कितना हो जाएगा जीरो। इस बी क्रॉस ए को भी अपन क्या लिख सकते हैं, minus of A cross B को क्या लिख सकते हैं, बी क्रॉस ए, तो ये भी बी क्रॉस ए आया और प्लस में ये भी बी क्रॉस ए आया, दोनों को अगर अपन ऐड करेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा two times of B cross A, option four. Question number one forty two देखें, आसान से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, इसमें कोई ज्यादा आवश्यकता नहीं बताने की। ये कह रहा है कोई इकाई सदिश है, यूनिट वेक्टर है, तो अपने पास क्यू का वैल्यू निकालना है, तो अपन लोग बोल सकते हैं इसका मैग्नीट्यूड 0.6 स्क्वायर प्लस में 0.4 स्क्वायर प्लस में क्यू स्क्वायर, मैग्नीट्यूड आ गया, this is equal to one, root हटाओगे ये भी वन स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ से क्यू का वैल्यू अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट। 143 देखें, किसी पत्थर को टावर से ऊपर की ओर यू वेग से फेंकने पर जमीन पर थ्री यू वेग से पहुंचता है, तो टावर की ऊंचाई है, कितने वेग से पहुंचा है फेंका है बताओ। किसी पत्थर को टावर से ऊपर की ओर यू वेग से फेंकने पर जमीन पर थ्री यू वेग से पहुंचता है, तो टावर की ऊंचाई निकालना है। ऊंचाई निकालने के लिए कर लेते हैं, देखो बात समझो ध्यान से। ऊपर कितने वेग से फेंका, यू से, यहां कितने से टकराया, थ्री यू से। ऊंचाई ले लेते हैं अपन एच, यहां के रिलेटिव अगर फॉर्मूला लगाते हैं v square minus U square बराबर टू, एक्सेलेरेशन डाउनवर्ड है तो माइनस जी, इसका यहां से यहां तक का डिस्प्लेसमेंट भी एच है तो प्लस एच होगा कि माइनस एच होगा, माइनस एच होगा। तो वी स्क्वायर तो बोलो कितना आ जाएगा यहां से, नाइन यू स्क्वायर माइनस का यू स्क्वायर बराबर ये आ जाएगा टू जी एच के बराबर, यहां से वैल्यू आ जाएगा एट यू स्क्वायर, ये कैंसिल आउट होगा तो यहां से आ जाएगा फोर यू के टू जी एच, ठीक है। तो यहां से कैलकुलेट करें तो फोर बन गया, तो यहां से अपने पास में h का जो वैल्यू आया वो आया four u square upon g के बराबर। तो option number two will be the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 144 देखें। Car accelerates from rest at constant rate of 2 metre per second square for some time, then it retards at a constant rate of 4 meter per second square and comes to rest. And total time दे रखा है अपने को मोशन का 3 सेकंड, तो फाइंड आउट करना है टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड। अभी ग्राफ बनाते हैं, देखो ध्यान दो। सबसे पहले यहां से स्टार्ट हुआ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से, तो वीटी ग्राफ बनेगा स्ट्रेट लाइन। मैक्सिमम वेलोसिटी एक्वायर करता है, मान लो इस दौरान इसको समय लगता है टी वन, इंटरवल है टी वन यहां से यहां तक का, उसके बाद रिटार्ड होकर के रेस्ट पर आ जाता है, तो मान लो ये इंटरवल टी टू है। तो यहां से अपन बोल सकते हैं टोटल टाइम जो लग रहा है ये टी वन इंटरवल, ये टी टू इंटरवल, तो टी वन प्लस टी टू को मैं मान सकता हूं this is equals to three second. पहले एक्सेलरेट फिर रिटार्ड। एक्सेलरेट होगा तो अपन लोग बोल सकते हैं टी वन टाइम के लिए जो अपने पास में टी वन है, कितना है बताओ टी वन, ये जैसे मान लो कि वेलोसिटी मैक्सिमम निकालना तो वी बराबर क्या होगा, एटी होगा। वी बराबर कितना होगा एटी, तो टी का वैल्यू बोलो कितना आ जाएगा, v maximum divided by acceleration जो अपने पास है वो कितना है टू है। ऐसे ही रुकने में समय लगा तो टी टू का जो वैल्यू आ जाएगा वो maximum velocity divided by retardation, retardation बोलो कितना है चार। अब इन दोनों को ऐड कर लेते हैं तो T one plus T two जो आएगा उसमें से वी एम कॉमन आ गया और यहां से जो अपने पास बचेगा वन बाई टू प्लस में आ जाएगा वन बाई फोर, तो ये टोटल आ जाएगा अपने पास में one by two plus one by four three by four, और इधर का टोटल टाइम है थ्री सेकेंड, तो अपन लोग बोल सकते हैं वी एम का वैल्यू आ जाएगा फोर मीटर पर सेकेंड के बराबर। और अगर V M four metre per second आ जाता है तो इसका यहां से टोटल एरिया निकाल सकते हैं। देखो फोर आ गया ना तो टी वन भी निकल सकता है, टोटल एरिया निकाल लो, यहां तक का टोटल कितना है बताओ थ्री, वी एम बन ही गया तो अपन इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, one by two into base कितना है बताओ थ्री और हाइट कितना है बताओ चार, तो ये यहां से आ जाएगा दो और आंसर आ जाएगा छह मीटर के बराबर, ऑप्शन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर 145, किसी वस्तु का त्वरण शून्य नहीं है यदि इसका वेग शून्य है। देखो क्या कह रहा है, किसी वस्तु का त्वरण शून्य नहीं है यदि उसका वेग शून्य है। ये कह रहा है इम्पॉसिबल बोलता है, मे बी पॉसिबल बोलता है, ऑलवेज अकर्स, अनप्रेडिक्टेबल। तो देखो बात समझना, अपन ने क्वेश्चन आया भी था पहले, अपन ये बोल सकते हैं जैसे मान लो पार्टिकल को ये मैक्सिमम पॉइंट पे पहुंचा, किसी इंस्टेंट पर वेलोसिटी कितना है बताओ जीरो, बट यहाँ पार्टिकल का एक्सेलरेशन लग रहा है बताओ कितना, minus g metre per second square. तो अपन बोल सकते हैं इम्पॉसिबल है, मे बी पॉसिबल है, may be possible at the maximum height of the trajectory of one D motion. 146 देखें भाई, ये particle starts from rest, its acceleration a versus time t shown in figure, the maximum speed of the particle will be. क्या फाइंड आउट करना है अपने को, मैक्सिमम स्पीड फाइंड आउट करना है कि मैक्सिमम स्पीड कहां तक गेन करता है। सबसे पहले तो देखो एटी ग्राफ दे रखा है तो अपने इसकी स्लोप चेक कर लेते हैं, थीटा ले लो देखो, तो टेन थीटा की वैल्यू यहाँ पे नेगेटिव आएगा तो अपन लोग बोल सकते हैं यहां से माइनस का टेन अपॉन इलेवन।
अब यहाँ से अगर मैं ए का इक्वेशन बनाऊँ तो स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन है y equal to minus m x plus c का। तो ए का जो वैल्यू अपने पास आता है, इस ए की वैल्यू को अपन लोग क्या लिख सकते हैं बताओ। यहाँ से जो अपने पास में आ, बना इसका फॉर्मेट बन जाएगा y equal to minus m x plus c बन गया। अब माइनस एम का वैल्यू कितना आ रहा है, माइनस टेन बाई इलेवन, और एक्स एक्सिस पे कौन है बताओ, यहाँ पे टी, और साथ में इंटरसेप्ट अगर अपन देखते हैं तो इंटरसेप्ट का वैल्यू बोलो किसके बराबर आ जाएगा, यहाँ पे दस के बराबर आ जाएगा। ठीक है जी, ये किसका इक्वेशन आ गया अपने पास में, ए का। और ए को अपन लोग क्या लिख सकते हैं बताओ, डीवी बाई डी टी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, डीवी बाई डी टी। तो मैक्सिमम स्पीड अपने को बतानी है पार्टिकल की, मैक्सिमम स्पीड होगी कितनी, तो यहाँ से ए को लिखा जा सकता है डीवी बाई डी टी, क्या लिखते हैं बताओ, डीवी बाई डी टी। और डीवी बाई डी टी अपन ने लिखा बोलो कितना, माइनस का दस बटे ग्यारह टी और प्लस में आ गया दस। तो अपने पास में यहाँ से डीवी आ जाएगा, dv equal to minus ten by eleven into t plus में टेन और साथ में आ जाएगा ये डी टी। तो यहाँ से अपन इसको इंटीग्रेट करके वेलोसिटी निकाल सकते हैं। बोलो वेलोसिटी कितना आएगा, माइनस का टेन बाई इलेवन, साथ में टी डी टी करेंगे तो टी स्क्वायर बाई टू हो गया, ठीक है। इसको करेंगे तो ये टोटल कितना आ जाएगा, दस टी आ जाएगा। तो ये बन गया वेलोसिटी का इक्वेशन। अब अपने से पूछ रहा है वेलोसिटी मैक्सिमम कब होगा। वेलोसिटी मैक्सिमम होने के लिए क्या चाहिए अपने को, dv by d t equals to zero चाहिए। वेलोसिटी इक्वेशन आ गया, इसका मतलब इसका अगर डिफरेंशिएशन अपन जीरो करते हैं तो जीरो करेंगे तो यहाँ से वैल्यू अगर अपन लें तो ये टोटल वैल्यू तो आ जाएगा देखो टेन बाई इलेवन माइनस का, ठीक है, t square by two, two पहले से था, टी स्क्वायर का करेंगे तो टू टी हो जाएगा, तो टू से टू क्या हो गया बताओ, कैंसिल आउट हो गया। इसका करेंगे तो ये वैल्यू कितना आ जाएगा दस, बराबर में कितना है बताओ जीरो। तो इसको इधर ले लेते हैं, तो टी का वैल्यू अगर अपन कैलकुलेट करें तो यहां से आ जाएगा ten by eleven into t is equals to आ गया माइनस टेन, ये कैंसिल आउट हो गया, सॉरी प्लस में आ जाएगा, साइन अगर उधर लेंगे तो टी का वैल्यू आ जाएगा ग्यारह सेकंड के बराबर। और टी का वैल्यू अगर ग्यारह सेकंड आ जाता है तो टी का वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, मतलब टी इक्वल टू ग्यारह सेकंड पे वेलोसिटी मैक्सिमम है, तो वी किस इक्वेशन में पुट करके अपन किसका वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, मैक्सिमम वेलोसिटी निकाल सकते हैं यहाँ वैल्यू रख करके। तो अपन यहाँ से एक सुटेबल आंसर अपने पास में गेन है एज पर योर आंसर की, जो इसका ऑप्शन गिवन है आपको क्वेश्चन नंबर 146 मेंशन है, और इसका आपका जो कैलकुलेशन के बाद में जो डेटा बनेगा वो बन जाएगा ऑप्शन नंबर टू 55 मीटर पर सेकंड के बराबर। ठीक है जी, चलिए question number 147, two forces is numerically equal to 10 dynes are acting as shown in angle 60 degree पर है। आप फोर्सेस की डायरेक्शन देखोगे तो फोर्सेस की डायरेक्शन 60 पर आएगा कि 120 पे आएगा, 120। दो वेक्टर हैं, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, एंगल 120 है तो रिजल्टेंट भी सेम आएगा, तो आंसर आ जाएगा 10 डाइन्स।
148 देखें, the velocity displacement graph of a particle shown in figure, the relation between v and x। अब ये भी जो अपन ने करा था, बोले इसका स्लोप प्लस होगा कि माइनस होगा, माइनस, तो टेन थीटा का वैल्यू मैं यहां से लिख सकता हूं minus v naught by x naught, और स्ट्रेट लाइन इक्वेशन बना दो, v बराबर माइनस एम एक्स मतलब minus v naught by x naught into x plus का c, इसका मतलब कौन आ जाएगा v नॉट, तो अपने पास ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बन जाएगा। 149 देखें भाई, कह रहा four person initially at four corners of a square whose side is equal to A. Each person now moves with uniform velocity v in such a way that first moves directly towards second and the second directly towards third, the third directly towards fourth and the fourth directly towards the first. The four persons will meet after time equals to. बात समझे ध्यान से, देखो कि अगर मान लो अपन यहां से एक पर्टिकुलर ये रिलेशन बना लेते हैं, यहां ये कॉर्नर्स के ऊपर खड़े हैं, यहाँ पे एक दूसरे की तरफ चलना स्टार्ट करते हैं, मान लो ये इधर और ये मान लेते हैं इधर, और ये डिस्टेंस है ए, ये पॉइंट ए है और ये वाला पॉइंट मैं मान लेता हूं बी पॉइंट। तो देखो ध्यान देना, इसको इसे कैच करना है, इसको इसे कैच करना पड़ेगा, इसका मतलब अपन टाइम का वैल्यू कैलकुलेट करें, मैं रिलेटिव वेलोसिटी ले लेता हूं, relative velocity of A with respect to B ले लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लो इसको यहां से यहां अप्रोच करना है और इस वाली डायरेक्शन को मैं वाई डायरेक्शन मान लेता हूं, कौन सी डायरेक्शन मानता हूं, वाई, ठीक है भाई। तो बहुत सिंपल सी बात है, ध्यान दें, देखो रिलेटिव वेलोसिटी से कैलकुलेट कर लेते हैं, बहुत सिंपल सी बात, जैसे कि मैंने बोला यहां से मैं बोल सकता हूं velocity of A with respect to B, है ना, तो ए का वेलोसिटी तो कौन सी डायरेक्शन में, जे कैप में, तो इसको अपन लोग लिख सकते हैं V J cap minus B वाले का कौन सी डायरेक्शन में, माइनस आई कैप, तो इसको अपन लोग लिख सकते हैं माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो यहां की वैल्यू आ जाएगी वी आई कैप। देखो वी ए बी, इसको क्या लिखा जाएगा, V A minus V B, तो इसको मैंने इधर मान लिया। अब देखो बी के रेस्पेक्ट में, तो बी के रेस्पेक्ट में कैलकुलेट करेंगे तो बी को अपन रिलेटिव मोशन के कंसेप्ट से कहां इमेजिन करेंगे, रेस्ट पे। तो इसको अप्रोच कराने के लिए कौन सी डायरेक्शन में जाना पड़ेगा, वाई में। तो वाई का मतलब कितना डिस्टेंस है बताओ, ए, और वाई डायरेक्शन के अलोंग कौन ट्रेवल कराएगा, वाई कंपोनेंट। तो वाई कंपोनेंट अपने पास में कौन है बताओ, वी। तो टी का वैल्यू अपने पास में बोलो किसके इक्वल आ जाएगा, Y distance divided by Y component, तो आंसर आ जाएगा अपने पास में ए बाई बी के बराबर। क्वेश्चन नंबर 150 आपका लास्ट है, ध्यान दें। देखो ये कह रहे हैं man runs at a speed of 4 metre per second to overtake a standing bus. When he is 6 meter behind the door, the bus starts to move forward and continue continuous with a constant acceleration of 1.2 meter per second square. The man shall gain the door at the time t equals to. बात समझो देखो ध्यान से, एक तो अपने पास में बस लिया और एक के पास में मैन है, और जब इसने बस ने चलना स्टार्ट किया तब दोनों के बीच का डिस्टेंस है 6 मीटर के बराबर, ठीक है जी, सिंपल बात है।
When he is six metre behind the, कितनी वेलोसिटी से जा रहा है, चार मीटर पर सेकंड से, तो वेलोसिटी ऑफ मैन है चार मीटर पर सेकंड। जिस इंस्टेंट में इसने चलना शुरू किया बस ने, तो बस की इनिशियल वेलोसिटी बोलो किसके बराबर है, जीरो। इसका एक्सेलरेशन ऑफ बस जो है वो एक्सेलरेशन ऑफ बस बताओ किसके बराबर लिया अपन ने, 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के, जो क्वेश्चन के अंदर गिवन है। रिलेटिव चीजें अपन कैलकुलेट कर लेते हैं। Relative velocity of man with respect to bus तो आ जाएगा V M minus V B, आ जाएगा चार मीटर पर सेकंड। और acceleration of man with respect to bus, man का एक्सेलरेशन जीरो है, बस का कितना है बताओ 1.2, तो आ जाएगा माइनस का 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। चलो भाई ठीक है, मैन का बस के रेस्पेक्ट में, बस के रेस्पेक्ट में इसका मतलब बस को रेस्ट पे इमेजिन कर लो। रिलेटिव सेपरेशन कितना आ गया, सिक्स मीटर आ गया। अब फॉर्मूला अपन जानते हैं एस रिलेटिव बराबर यू रिलेटिव टी प्लस में कितना आ जाएगा half of A relative into T square. तो एस रिलेटिव का वैल्यू कितना पुट कर देते हैं, सिक्स कर देते हैं। यू रिलेटिव अपने पास में कितना है बताओ, फोर मीटर पर सेकंड है, फोर इंटू टी कर देते हैं। हाफ ए रिलेटिव कितना है वन पॉइंट टू माइनस का, तो यहाँ माइनस पुट करेंगे, वन पॉइंट टू की वैल्यू पुट करेंगे, टी स्क्वायर करेंगे। तो यहाँ से अपन किसका वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं बताओ, टाइम का। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की हेल्प से अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं और जो अपना सॉल्यूशन आएगा वो आ जाएगा फोर पॉइंट फोर सेकंड के बराबर। इसके बराबर आएगा फोर पॉइंट, जो अपने पास में अगर डेटा अपन कैलकुलेट करें इसका, दो इक्वेशन बनेंगी four point four second and two point three second के बराबर। तो अपने पास में आंसर कौन सा दे रखा है इसमें, टू पॉइंट थ्री सेकंड वाला। क्लियर? दो टाइम पॉसिबल हो सकते हैं, दो पॉइंट थ्री, चार पॉइंट चार, दो पॉसिबल हो सकते हैं, ये अपन पढ़ते भी हैं रिलेटिव मोशन के अंदर। Okay, thank you so much.